बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम to all of my friends. आप सब कैसे हैं? ठीक ठाक। मैं हूं Pervaiz Ali Mahar। आज का लेक्चर हम रिज्यूम करेंगे from order seven. Actually this order order seven को हमने डिवाइड किया है थ्री पार्ट्स में। फर्स्ट पार्ट जो हमने कवर किया प्रीवियस लेक्चर में फ्रॉम रूल वन टू टेन, और आज का लेक्चर हम रिज्यूम करेंगे फ्रॉम ऑर्डर सेवन के रूल इलेवन पे, Rejection of Plaint. बेसिकली ये फुली लेक्चर हमने सिर्फ और सिर्फ Rejection of Plaint पे सेवन इलेवन पे बनाया है, क्योंकि ये वेरी इंपॉर्टेंट है from any legal exam point of view. और इंशाल्लाह अपकमिंग लेक्चर में जो भी रिमेनिंग रूल्स होंगे ऑर्डर सेवन के वो हम कवर करेंगे। तो आइए समझते हैं Rejection of Plaint.
अब आते हैं रूल 11 पर। Order 7 rule 11, which is also known as the 711. Very important, almost uh, different test, legal exams, MCQs, interviews वगैरह में भी ये सवाल टेक्निकली तौर पर घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं। सो आते हैं रूल 11 पर। रूल 11 है Rejection of the Plaint. Basically इससे प्रीवियस रूल्स में हमने पढ़ा था एडमिशन ऑफ the plaint कैसे होती या रिटर्न कैसे होती, तो अब यहाँ पे आगे रिजेक्ट प्लेंट हमने दायर की, हमने दाखिल की प्लेंट कोर्ट में, कोर्ट में प्लेंट हमारी रिजेक्ट हो चुकी है। तो सबसे पहली बात यह माइंड में रख लें कि प्लेंट किसी भी स्टेज पे, हमने सिविल सूट के किसी भी स्टेज पे प्लेंट रिजेक्ट हो सकती है। और उसके साथ साथ ये भी है कि प्लेंट समन इशू होने से पहले भी रिजेक्ट हो सकती है, उसके बाद भी हो सकती है, और before filing a written statement भी ये प्लेंट हमारी रिजेक्ट हो सकती है। हाँ, लेकिन अगर आ, सूट जो रिमांड किया गया है ट्रायल कोर्ट की तरफ, तो फिर ट्रायल कोर्ट उसको रिजेक्ट नहीं कर सकती। इसके इससे रिलेटेड हमारे पास साइटेशन भी मौजूद है। द 2002 YLR page number 2194, ये आप साइटेशन भी पढ़ लीजिएगा। उसके बाद एक और कंडीशन है कि अगर बैंकिंग कोर्ट में हमने प्लेंट दायर किए तो बैंकिंग कोर्ट में before filing of leave to defend, leave to defend file की जाती है, जो परमिशन ऑफ the court होती है टू डिफेंड, कि भाई मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं डिफेंड करता हूँ, उससे पहले भी ये रिजेक्ट नहीं हो सकती। इससे रिलेटेड भी हमारे पास साइटेशन मौजूद है, C L D two thousand fifteen page number one seventy nine. तो ये थे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन जिससे हमारे पे Rejection of a Plaint है वो किसी भी वक्त रिजेक्ट हो सकती है। अब यहाँ पे कुछ ग्राउंड्स है जिन ग्राउंड्स की बेस पे Rejection of Plaint हो सकती है। तो आते हैं सबसे पहले ग्राउंड्स पढ़ते हैं। Cause of action is not disclose. सबसे पहले ये बात कर दीजिए, जो आपने कॉज ऑफ एक्शन लिखा है प्लेंट में, वो कॉज ऑफ एक्शन ही वाज़े नहीं है, वो क्लियर नहीं है, या आपका कॉज ऑफ एक्शन कोर्ट को एम्ब्रेस कर रहा है, या उसमें कोर्ट को अभी तक कंफ्यूजन है, उसको समझ में नहीं आ रहा कि डिस्प्यूट क्या है। क्योंकि जब कॉज ऑफ एक्शन क्लियर नहीं होगा, जब तक कोर्ट को कैसा पता चलेगा कि यहाँ पे डिस्प्यूट भी हुआ है पार्टी के बीच में। तो कॉज ऑफ एक्शन का वाज़े होना, कॉज ऑफ एक्शन का क्लियर होना वेरी नेसेसरी है। हाँ, अगर कॉज ऑफ एक्शन आपने यहाँ पे प्लेंट में तो वाज़े कर दिया, क्लियर कर दिया, ठीक है, प्लेंट रिजेक्ट आपकी नहीं हुई, अप्रूव हो चुकी है, लेकिन आगे जाकर आपका कॉज ऑफ एक्शन आप प्रूव ही नहीं कर सके, आपका जो कॉज ऑफ एक्शन था उसको आपने वाज़े ही नहीं किया और उसको प्रूव नहीं किया with the support of the evidence, with the support of the facts, तो इस वजह से आपका सूट भी डिसमिस हो सकता है, डिसमिस ऑफ द सूट हो सकता है। क्योंकि कॉज ऑफ एक्शन आपका basically at the stage of the plaint वो आपका बिल्कुल वाज़े था, तो कोर्ट ने आपको अलाउ किया, लेकिन उसके बाद टाइम के साथ साथ अगर आप उस कॉज ऑफ एक्शन को क्लियर नहीं कर सके तो इस सूरत में आपका सूट डिसमिस हो जाएगा। उसके बाद अगर एक और टेक्निकल बात ये भी हम समझ सकते हैं कि कॉज ऑफ एक्शन अगर क्लियर नहीं है तो उसका मकसद ये नहीं है कि कोर्ट एट फर्स्ट इंस्टेंस आपकी प्लेंट रिजेक्ट कर देगी, ऐसा नहीं है, क्योंकि courts are available to give the justice. So court आपको टाइम देगी, कोर्ट आपको टाइम भी दे सकती है, या उसके साथ साथ कोर्ट एक अल्टरनेटिव वे भी यूज़ करती है। हमने साइटेशंस में ये समझा है कि कोर्ट डायरेक्ट आपको ऑर्डर कर सकती है कि भाई विटनेसेस को लाया जाए, हम एग्जामाइन करेंगे, क्योंकि उन विटनेसेस के एग्जामिनेशन भी एग्जामिनेशन से भी पता चल सकता है कि इनका कॉज ऑफ एक्शन क्या है, उससे भी कोर्ट को आइडिया हो जाएगा कि what is the cause of action. So इससे रिलेटेड हमारे पास साइटेशन भी मौजूद है, आप नोट आउट कर लीजिए। CLC 1990 page number 1053, ये आप साइटेशन पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पे बात ये की गई है कि अगर कॉज ऑफ एक्शन आपका वादे नहीं है तो इस सूरत में आपको कोर्ट टाइम भी देगी, या आपको ये भी आर्डर कर सकती है कि भाई को विटनेसेस वगैरह को लाया जाए तो एग्जामिनेशन कर ले, एग्जामिनेशन से भी अगर उनका कॉज ऑफ एक्शन वादे हो जाता है तो भी फर्दर प्रोसीड स्टार्ट कर दिया जाएगा। ये था पहला ग्राउंड था कॉज ऑफ एक्शन। अगर आपका cause of action proper disclose नहीं है तो इस सूरत में भी आपकी प्लेंट रिजेक्ट हो सकती है। उसके बाद आता है कि relief is under valued and after giving the time को, अगर आप कोर्ट ने आपको टाइम भी दिया उसके बाद भी अगर आप फेल हो जाते हैं तो इस सूरत में भी आपके प्लेंट रिजेक्ट हो सकती है। क्योंकि जो भी सूट आप दाखिल कर रहे हैं इस सूट का प्रॉपर वैल्यूएशन करना very necessary as per valuation act 1887।
सो, यहाँ पे ये बात भी वाज़ेह कर दी गई है दूसरे ग्राउंड में कि अगर आपका सूट जो है या आपकी प्लेंट जो है अंडर वैल्यूएशन है, ये सूट की जो फ़ीस वगैरह है उससे आप आ, कम फ़ीस दे रहे हैं या जो फ़ीस तय की गई है एज़ पर वैल्यूएशन एक्ट, या इसके अलावा अगर कोर्ट ने डिटरमाइन की है, अगर जो कोर्ट ने फ़ीस अगर डिटरमाइन की है तो उस फ़ीस से भी अगर आप अंडर वैल्यूड कर जाते हैं तो इस सूरत में भी आपकी फ़ीस, आपका प्लेंट है वो रिजेक्ट हो सकती है। हाँ, ये यहाँ पर एज पर सेक्शन 149 हमारा सीपीसी का वन, 149 सेक्शन से वो डिस्क्रिशन पावर ऑफ कोर्ट को भी वाज़ेह करता है। हाँ, अगर कोर्ट अपनी डिस्क्रिशन पावर पर अगर आपको अलाउ करती है कि भाई फ़ीस कुछ यहाँ पे दे दे और एडिशन फ़ीस आप बिफोर द जजमेंट भी दे सकते हैं। सो अगर आप यहाँ से बिफोर द जजमेंट अगर आपने जो रिमेनिंग फ़ीस या एडिशन फ़ीस तो वो नहीं की तो इस सूरत में भी आपकी प्लेंट जो रिजेक्ट हो सकती है। सो, यहाँ पे बात समझने की ये है, अगर आपकी प्लेंट जो है ये सूट जो अंडर वैल्यूएशन है तो इस सूरत में भी आपकी प्लेंट रिजेक्ट हो सकती है। उसके बाद आता है ग्राउंड इनसफिशिएंट स्टैम्प्स। यहाँ पे अगर आपकी प्लेंट जो है वो इनसफिशिएंट स्टैम्प्स है, अगर उन पे स्टैम्प्स वगैरह है वो इनसफिशिएंट है जो रिक्वायर थे, अगर फॉर एग्जांपल रिक्वायर था भाई 500 का और आपने स्टैम्प किए 50 रुपीज़ की, सो इस सूरत में भी आपकी प्लेंट रिजेक्ट हो सकती है। इससे रिलेटेड हमारे पास साइटेशंस भी मौजूद है, आप नोट कर लीजिएगा। MLD 1993 page number 2105, ये आप पेज नंबर भी पढ़ ली, साइटेशंस भी पढ़ लीजिएगा। तो ओवरऑल इस ग्राउंड में समझने की बात यह है कि अगर, अगर हमारी प्लेंट इनसफिशिएंट स्टैम्प है, जो स्टैम्प रिक्वायर्ड हैं एज पर पर्टिकुलर्स, अगर वो रिक्वायर्ड अगर सफिशिएंट स्टैम्प्स नहीं होंगे या बिल्कुल एक स्टैम्प लगाए ही नहीं है तो इस सूरत में भी आपकी प्लेंट जो है रिजेक्ट हो सकती है। हाँ, कोर्ट आपको टाइम भी देगी, ये प्रिस्क्राइब टाइम भी कुछ देगी आपको करेक्ट करने के लिए कि भाई आपको इतना वक्त दिया जाता है, आप इसको करेक्ट करें। लेकिन उसके बावजूद अगर प्रिस्क्राइब टाइम के बाद भी अगर आप फेल हो जाते हैं तो इस सूरत में आपकी प्लेंट रिजेक्ट हो जाएगी। उसके बाद ग्राउंड आता है कि suit is appearing barred by law. अगर आपका सूट है जो प्लेंट में आपने जो प्लेंट आपने दाखिल की है वो बार बाय लॉ है। बार बाय लॉ कैसे हो सकता है?
इसकी एग्जांपल मैं आपको देता रहा हूँ कि सेक्शन हमारा 11 है रेजिड्यू, वहाँ पे भी बार हो सकती है, या आपका जो टाइम पीरियड है लिमिटेशन किसी सूट का, तो इस सूरत में वो अगर टाइम भी पास हो चुका है तो इस सूरत में भी आपका सूट जो है वो रिजेक्ट हो सकता है, प्लेंट रिजेक्ट हो सकती है। प्लेंट क्यों रिजेक्ट हो? क्योंकि आपका टाइम जो था आपने टाइम अपना क्रॉस कर दिया काफ़ी। अभी एक फॉर एन एग्जांपल एक सूट का आपके पास टाइम था थ्री इयर्स और आप आते हैं सूट दाखिल करने के लिए ट्वेंटी ईयर्स के बाद, तो ये ऐसा पॉसिबल नहीं है, आपकी प्लेंट एट फर्स्ट इंस्टेंस रिजेक्ट कर दी जाएगी because के टाइम बार्ड है। उसके साथ साथ कुछ ऐसे भी सूट्स होते हैं रिप्रेजेंटेटिव सूट्स, हमने इंशाल्लाह हम कभी लेक्चर में पढ़ेंगे। रिप्रेजेंटेटिव सूट्स होते हैं, फॉर एन एग्जांपल हम यूँ ले लेते हैं सेक्शन 91 और 92 में एडवोकेट जनरल की परमिशन के सिवा हम सूट नहीं दाखिल कर, तो इस सूरत में भी अगर ये भी बार्ड बाय लॉ है। या ऑर्डर नाइन रूल नाइन में भी डिक्री अगेंस्ट प्लेंटिफ हो जाती है तो बाय द डिफॉल्ट और डिफॉल्ट ऑफ इटसेल्फ, अगर प्लेंटिफ के ही डिफॉल्ट से अगर डिक्री हो जाती है तो इस सूरत में भी फ्रेश सूट बार्ड हैं। या इसके अलावा हम यूँ भी ले सकते हैं ऑर्डर 23 हमारा उसका रूल फर्स्ट है, एडजस्टमेंट है या विड्रॉल ऑफ द सूट है, तो इस सूरत में भी आप फ्रेश सूट बार्ड है। तो ओवरऑल इस ग्राउंड में हम यूँ ही समझते हैं अगर आपका टाइम है, टाइम पीरियड जो प्रेस्क्राइब किया गया है या एज पर लॉ है या उस प्लेंटिफ को ही किसी लॉ के मुताबिक उसको बार्ड किया गया सूट के लिए, तो इस सूरत में भी अगर आप सूट फाइल करते हैं उसके बावजूद तो भी आपके प्लेंट जो होगी वो रिजेक्ट हो जाएगी। तो ये था ग्राउंड फोर। लेकिन अगर आपकी प्लेंट रिजेक्ट हो हो जाती है तो इस सूरत में आप फ्रेश सूट भी on same cause of action पे कर सकते हैं और उसकी अपील भी हो सकती है, रिव्यू भी हो सकता है, क्योंकि हमने इनिशियली लेक्चर या इनिशियल सेक्शंस में हमने ये भी पढ़ा था कि rejection of plaint is known to be a decree. So ये डिक्री अपील भी हो सकती है, रिव्यू भी हो सकती है। इससे रिलेटेड हमारे पास साइटेशंस भी मौजूद हैं, आप नोट कर लीजिएगा साइटेशंस। अपील और रिव्यू के उसकी साइटेशन से CLC 1980 page number 433। तो ये था रूल 11। बेसिकली रूल 11 क्लियरिफाई करता है Rejection of Plaint को, Rejection of Plaint कैसे होती है, उसकी ग्राउंड्स क्या है और उसके फर्दर उसके एस्पेक्ट्स क्या हैं। सो हमने ग्राउंड्स ये पढ़े कि अगर टाइम लिमिटेशन है, अगर आप टाइम एक्सीड कर जाते हैं तो इससे भी आपकी प्लेंट रिजेक्ट हो जाती है, या आपका प्लेंट है, सूट जो है वो अंडर वैल्यूड है, या इसके अलावा अगर इनसफिशिएंट स्टैम्प है, या इसके अलावा अगर आपका कॉज ऑफ एक्शन क्लियर वाज़ेह नहीं है या बिल्कुल वाज़ेह ही नहीं है, तो इस इस कंडीशंस में सूट आपका dismiss dismiss not but plaint आपकी रिजेक्ट हो जाती है। बट रिजेक्टेड प्लेंट की फर्दर हम फ्रेश सूट भी on same cause of action कर सकते हैं, उसके साथ साथ हम उसकी अपील भी हो सकती है और रिव्यू भी हो सकता है।
अब अगर लास्ट में अगर ये समझना हम चाहें कि Rejection of Plaint और Dismissal of suit में क्या फ़र्क होगा, कि rejection of plaint basically rejection हमेशा प्लेंट की हुआ करती है और रिजेक्शन ऑन टेक्निकल ग्राउंड्स पे हुआ करती है, जो हमने अबव ग्राउंड्स हमने पढ़े हैं, कॉज ऑफ एक्शन है, इनसफिशिएंट स्टैम्प्स है, सो ऐसे अगर ग्राउंड्स हैं उन पे रिजेक्ट हुआ करती है और इनिशियल स्टेज पे ही before start of the trial ये हो जाती है रिजेक्ट।
और अगर हम Dismissal of suit समझे तो Dismissal of suit सूट हमेशा ऑल मेरिट, जो भी मेरिट्स होते हैं मेरिट बेसिस पे चलने के बाद डिसमिस हुआ करता है। और उसके साथ साथ हम यूँ भी समझते हैं कि ये ट्रायल स्टार्ट हो चुका होता है, एविडेंस वगैरह भी लीड कर चुके होते हैं, उसके बाद सूट डिसमिस होता है। तो suit total fully merits proceed करने के बाद ही डिसमिस हुआ करता है। Rejection of plaint at initial state भी रिजेक्ट हो सकती है। तो ये लास्ट थोड़ा डिफरेंट था इनमें रिजेक्शन एंड डिसमिसल में, तो ये काफ़ी कंफ्यूजिंग था, तो मैंने लिटिल बिट इसको एक्सप्लेन किया।
सो ये था आज का लेक्चर दोस्तों। आज का लेक्चर सिर्फ और सिर्फ Rejection of Plaint पे था और हमने इससे रेलेवेंट साइटेशंस भी नोट आउट की और इंशाल्लाह अपकमिंग लेक्चर में हम रिमेनिंग जो भी रूल्स है कवर करेंगे। और जब तक दीजिएगा मुझे इजाज़त। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।